Sardar public school vijapur englishmedium standard first subject GK. Students, today we will see chapter number 6 classroom. आज हमें कौन सा चैप्टर सीखना है? 6 नंबर का। क्या नेम है? क्लासरूम। चैप्टर का नेम क्या है? क्लासरूम। तो चलो यहाँ पर एक पिक्चर दिया गया है तो वो सभी को देखना है। तो चलो सभी स्टूडेंट्स देखेंगे क्लासरूम का पिक्चर दिया गया है वो। तो आप लोगों को पिक्चर दिख रहा है क्लासरूम का? तो पहले हम देखेंगे कि क्लासरूम में हमें क्या-क्या दिख रहा है। तो फ़ैन है, फिर टीचर है, ब्लैक बोर्ड है, चेयर है, चॉक है, डस्टर है, बुक्स है, मैप है, फिर चार्ट दिया गया है, फिर बहुत सारे स्टूडेंट्स है, ग्लोब है, यहाँ पर मैप है। तो ऐसी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स क्लासरूम में होती है। तो स्टूडेंट्स आप लोगों को पता है ना क्लासरूम किसे कहते हैं? तो हम स्कूल में जाते हैं और जिस क्लास में बैठ के हम स्टडी करते हैं उसे क्या कहते हैं? क्लासरूम कहते हैं। जिस रूम में बैठ के हम स्टडी करते हैं उस रूम को क्या कहते हैं? क्लासरूम कहते हैं। ओके, तो चलो हम देखते हैं यहाँ पर क्या-क्या थिंग्स दी गई है। तो देखो यहाँ पर नंबर्स दिए गए हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, ऐसे करके हमें 20 तक नंबर दिए गए हैं टेक्स्ट बुक में। पेज नंबर 16 और 17 देखना है। तो देखो 1 से लेके 20 तक नंबर्स दिए गए हैं, राइट। और पिक्चर में भी 1 से लेकर 20 तक नंबर्स दिए गए हैं, 1 टू 20 नंबर्स दिए गए हैं। तो 1 नंबर में कौन सा क्या है? टीचर का है। 1 नंबर के पिक्चर में क्या कौन है? टीचर है। देखो यहाँ पर टीचर है और उनके वहाँ पर लिखा है 1। तो हमें यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है कि 1 में कौन सा पिक्चर दिया गया है। ओके स्टूडेंट्स, तो देखो यहाँ पर कौन सा स्टूडेंट, अ, कौन सा पिक्चर है। तो नंबर 1 में देखो, नंबर 1 में क्या है? टीचर। फिर नंबर टू, नंबर 2 में क्या है? ब्लैक बोर्ड। देखो यहाँ पर 2 दिया गया है तो उसमें 2 में कौन सा पिक्चर आप लोगों को दिख रहा है? ब्लैक बोर्ड। फिर नंबर 3 देखो, ये वाला नंबर 3 यहाँ पर दिख रहा है आप लोगों को। सभी लोगों को नंबर 3 देखना है। देखो यहाँ पर नंबर 3 दिया गया है, तो नंबर 3 में क्या है? टेबल। क्या है स्टूडेंट्स? टेबल। फिर नंबर 4, नंबर फोर फाइंड करो चलो। नंबर फोर कहाँ पर है? ये रहा नंबर फोर। दिख रहा है नंबर फोर आप लोगों को? यस तो नंबर फोर में क्या है? चेयर दी गई है। आप लोगों को भी मेरे साथ साथ आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा पिक्चर है। ओके? आप लोगों को पिक्चर देखना है, फिर उसे रिकॉग्नाइज करना है कि कौन सा पिक्चर है। तो four number after five number देखो, फाइव नंबर कहाँ पर है? Find out five number books. दिख रही है आप लोगों को फाइव नंबर में बुक्स? यस। बुक्स देखिए आप सभी लोगों ने। अभी नंबर सिक्स देखो, नंबर सिक्स में क्या है? चॉक स्टिक्स है, राइट? फिर नंबर सेवन देखो, नंबर सेवन में क्या है? डस्टर। दिख रहा है डस्टर आप लोगों को? यस। नंबर एट फाइंड करना है। Where is number eight? Yes, here is number eight. Number eight में क्या कौन है? स्टूडेंट। देखो ये स्टूडेंट दिख रहा है आप लोगों को? यस। एट नंबर दिया है ना स्टूडेंट के ऊपर लिखा है ना एट नंबर? यस। फिर नाइन नंबर देखो, नाइन नंबर ये रहा नाइन नंबर। तो नाइन नंबर में देखो क्या है? बेंच दी गई है। फिर नाइन आफ्टर टेन, टेन में क्या है? डेस्क। तो येलो और रेड कलर के क्या है? डेस्क है। नंबर इलेवन, नंबर इलेवन में क्या है? पेंसिल। देखो यहाँ पर नंबर इलेवन दिया गया है, तो नंबर इलेवन में क्या है? पेंसिल। इलेवन आफ्टर ट्वेल्व, देखो यहाँ पर एक इरेजर दिया है, दिख रहा है आप सभी लोगों को इरेजर नंबर ट्वेल्व में? Yes. Twelve after thirteen, thirteen में क्या है? रूलर। देखो ये थर्टीन नंबर देखो, थर्टीन में रूलर दिख रही है आप लोगों को, जो स्टूडेंट ने ऐसे उठाई हुई है। रूलर मतलब कि स्केल, फुट पट्टी, उसे क्या कहते हैं? रूलर कहते हैं। Number fourteen, number fourteen find करो चलो, नंबर फोर्टीन कहाँ पर है? ये रहा नंबर फोर्टीन। तो नंबर फोर्टीन में आप लोगों को क्या दिखाई दे रहा है? स्कूल बैग है। नंबर फोर्टीन में क्या है? स्कूल बैग है। ये देखो यहाँ पर नंबर फोर्टीन में स्कूल बैग दिखाई दे रही है यहाँ पर। Yes. Number fourteen after number fifteen, number fifteen में क्या है? लंच बॉक्स है। तो आप सभी लोगों को नंबर फिफ्टीन दिखाई दे रहा है, ये रहा देखो। तो नंबर फिफ्टीन में क्या है? लंच बॉक्स। फिर नंबर सिक्सटीन देखो, नंबर सिक्सटीन में क्या है? चलो सब लोगों को देखना है, ये है नंबर सिक्सटीन। और नंबर सिक्सटीन में क्या है? मैप। नंबर सिक्सटीन में क्या है? मैप। जो नक्शा होता है उसे क्या कहते हैं? मैप कहते हैं। Then number seventeen, तो सभी लोगों को नंबर सेवनटीन देखना है। देखो नंबर सेवनटीन दिख रहा है, यस। तो नंबर सेवनटीन में क्या है? बुक शेल्फ, मतलब कि जहाँ पर हम बुक रखते हैं उसे क्या कहते हैं? बुक शेल्फ कहते हैं।
Number seventeen after number eighteen. तो चलो देखो नंबर एटीन में क्या है? डस्टबिन है। Number eighteen after number nineteen. तो देखो ये क्या है? ग्लोब है। मतलब जो राउंड शेप का होता है और उसमें पूरे वर्ल्ड का नक्शा दिया होता है, उसे क्या कहते हैं? ग्लोब कहते हैं। नंबर ट्वेंटी देखो लास्ट में नंबर ट्वेंटी दिख रहा है आप सभी लोगों को? चार्ट है। नंबर ट्वेंटी में क्या दिया गया है? चार्ट। तो स्टूडेंट्स आपने पिक्चर्स, ये पूरा पिक्चर देखा और सारी थिंग्स आप लोगों ने आइडेंटिफाई कर दी है। अभी हमें यहाँ पर नीचे सारी थिंग्स लिखनी है। तो नंबर वन क्या है? टीचर। आप लोगों को साथ साथ में देखना है पिक्चर में भी। ओके, चलो देखो आप लोग पिक्चर में और यहाँ पर देखना है। T E A C H E R teacher. Then number two is black board. B L A C K B O A R D black board. Number three T A B L E table. Number four C H A I R chair. Number five B double O K S books. Number six C H A L K S T I C K S chalk sticks. Number seven D U S T E R duster. Number eight S T U D E N T student. Number nine B E N C H bench. Number ten D E S K desk. Number eleven P E N C I L pencil. Number twelve E R A S E R eraser. Number thirteen R U L E R ruler. Number fourteen S C H double O L B A G school bag. Number number fifteen L U N C H B O X lunch box. Number sixteen M A P map. Number seventeen B double O K S H E L F book shelf. Number eighteen D U S T B I N dustbin. Number nineteen G L O B E globe. Number twenty C H A R T chart. तो स्टूडेंट्स हमने सारे पिक्चर्स को पहले आइडेंटिफाई किया और फिर सारे जितने भी थिंग्स हमने देखे आइडेंटिफाई किए, उसके स्पेलिंग्स भी हमें यहाँ पर नीचे लिखने हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है। Question number two, fill in the blanks with the appropriate word. तो चलो आप सभी लोगों को फिल इन the blanks देखनी है।
चलो दिखाई दे रही है आप लोगों को। नंबर वन क्या है? To which school do you go? I go to Sardar public school. आप कौन से स्कूल में जाते हो? तो हम कौन से स्कूल में आते हैं पढ़ने के लिए? Sardar public school. तो आप लोगों को फिल इन द ब्लैंक्स में लिखना है यहाँ पर Sardar public school पीछे लिखा है तो हमें लिखना नहीं है। चलो नंबर टू देखो। In which standard are you? आप कौन से स्टैंडर्ड में स्टडी करते हो अभी? Yes, I am in first standard. आप लोग फर्स्ट स्टैंडर्ड में स्टडी करते हो ना? यस, तो आप लोगों को लिखना है first. What is your class teacher's name? तो आपके क्लास टीचर्स के ने, आपके जो क्लास टीचर है उनका नेम क्या है? तो यहाँ पर आंसर में लिखना है my class teacher's name is, तो फिल इन द ब्लैंक्स में लिखना है पूजा बेन। आपके टीचर का नाम क्या है? क्लास टीचर है उनका नेम पूजा बेन है, तो आपको आंसर में लिखना है पूजा बेन। तो स्टूडेंट्स आप लोगों को सारी फिल इन द ब्लैंक समझ में आ गई होगी। ओके, तो आप लोगों को भी अच्छी राइटिंग से लिखना है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हमारा चैप्टर नंबर सिक्स फिनिश होता है। आप लोगों को अच्छी राइटिंग में चैप्टर नंबर सिक्स लिखना है। Thank you students.